ओम नमो भगवते वासुदेवाई नमः जय मातरानी दोस्तों आपके अपने चैनल धर्म साधना में आपका बहुत बहुत स्वागत है मा भगवते दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे दोस्तों अपरा एकादशी जेश्ट मास के कृष्ण प्रक्ष की एकादशी को अपरा एकादशी कहा जाता है और शास्त्रों के अनुसार अपरा एकादशी का व्रत धारन करने से प्रेत योनी से मुक्ति मिलती है परनिंदा और ब्रह्म हत्या जैसे पापों से भी मुक्ति मिल जाती है और अपरा एकादिशी का व्रत धारन करने से अपार पुन्यफलों की प्राप्ती होती है यश की प्राप्ती होती है कीर्थी की प्राप्ती होती है और भगवान स्रीयर विष्णु की असीम क्रिपा भी प्राप्त होती है तो इस वरत को धारण करके विते विधान से जो भी भगवान स्रीयर विष्णु की पूजा आरातना करते हैं उनके मन की समस्त कामनाई भी पुर्ण होती है और सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ती होती है समस्त प्रकार के सुखों का भोग भोग कर मरणो परांत ऐसा प्राणी विश्णु लोग को यानि की मोक्ष को प्राप्त करता है इसलिए शास्त्रों के अनुसार ये वरत बहुत महत्यपुण माना गया है तो अगर आप इस वरत को धारन करते हैं अत्यांती स्रेश्ट हैं लेकिन अगर आप किसी भी कारणवश अपरा एकादिशी का वरत नहीं कर पाते हैं तो भी आज के दिन आपको विधे विधान से भगवान श्रेयर विष्णु की पूजा आरातना करनी चाहिए, मंत्रों का ज चाहें तो त्याग कर सकते हैं तो सात्विक भोजन लेकर विधे विधान से भगवान श्रेयर विष्णु की पूजा करने मातर से भी भगवान श्रेयर विष्णु की क्रिपा आपको प्राप्त हो जाती है दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप से बात करने वाली हूँ अ आज के दिन आपको किस प्रकार से करनी चाहिए कौन से मत्र है जिनका जब करने मातर से आपके मन की कोई भी कामना पूर्ण हो सकती है और कौन सा उपाय है जिसको करने मातर से आपके जीवन की सभी परेशानियां समाप्त हो सकती है आज की वीडियो में मैं आपसे शेर करने व करते समय भी आप यह उपाइय कर सकते हैं, और निस्चिति आपकी कोई भी मनु काम ना हो भगवान स्रीहal विष्णु की जब असीम कृपा प्राप्त हो जाती हैं, तो कोई भी वश्तु संसार मेंग जो के दुरलब हो अप्राप्य हो, सब कुछ प्राप्त हो जाता है जब भगवान श्रेयर विष्णू की कृपा प्राप्त हो जाती है तो आज की वीडियो बहुत महत्वण है पूरा जरूर देख लीजिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी जरूर कीजिए क्यूंकि आपके like, आपके comment मेरे लिए बहुत महत्वण है यही एक मातर जर्या है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है तो अगर वीडियो अच्छी लगती हैं तो लाइक तो जरूर ही किया करें इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में मातराणी के नाम का जैकारा भी जरूर लगाएं और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं अभी तेक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की प्रारंब हो रही है कब समाप्त हो रही है। देखिए अपन्द्रह माई को सुभह दो बजकर चैनले मिनट पर 5 ऐसे में 15 मई को सुर्योदे कालीन तीथी के अनुसार अपरा एकादशी का व्रत रखा जाएगा सोमवार का दिन होगा और हां एकादशी व्रत का पारण आप द्वादशी तीथी में करते हैं तो द्वादशी तीथी प्रारंभ हो रही है 16 मई को सुबह 1 बसकर 3 मिनट पर और समाप्त होगी 16 मई की ही रात्री में 11 बसकर 36 मिनट पर और हरीवासर की समाप्ती का समय होगा 16 मई को सुबह 6 बसकर 41 मिनट पर और हरीवासर की समाप्ती और सुर्योदे होने के बाद ही आप अपना व्रत खोल सकते हैं तो सुर्योदे काल सुबह 5 बसकर 40 मिनट पर ही हो जाएगा लेकिन जब तक हरिवासर समाप्त नहीं होगा तब तक आप वरत नहीं खोल सकते हैं इसलिए वरत खोलने का शुब मुहुर्थ होगा 16 मई को सुबह 6 बसकर 41 मिनट से सुबह 8 बसकर 13 मिनट तक इसी शुब मुहुर्थ में आप अपना समाप्त नहीं होता तब तक भी वरत नहीं खोलना चाहिए तो 6 बसकर 41 मिनट से 8 बसकर 13 मिनट तक यह शुब मुहुर्थ है इसी समय में आप अपना वरत खोल लीजे और अब जानते हैं कि एकादशी के दिन कौन सा उपाय करने से किस फल की प्राप्ती होती है कौन सी मनो का अपने कामना के तो आपकी कोई भी मनो कामना प्रोण होती है और हाँ भगवान सुरेदेव को जल अर्पित करने से आपके पित्रों की आत्मा भी त्रिप्थ होती है तो इससे आपको पित्र दोसों से भी मुक्ति मिलती है इसके बाद जब आप अपने घर के मंदिर में आते हैं तो भगवान श्रीहर विष्णु की वेधि विधान से पूजा करते हैं तो भगवान श्रीहर विष्णु के सामने शुद्धिगी का दीपक जला कर और उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देते हैं तो इससे भी आपको भगवान श्रीहर विश्नु की क्रिपा प्राप्त होती है। और हाँ, आज के दिन भगवान श्रीहर विश्नु का अगर विग्रह है आपके पास, तो सुख सम्रिद्धी सौभा की की भी प्राप्ती होती है, और मन वांचित फल की प्राप्ती होती है। और जिन भक्तों के पास तक्षिनावर्ती शंक ना हो, लेकिन अगर आपके पास दूध है, केसर है, जैसे कि शादी ब्याह में परिशानिया आ रही है, या फिर संतान की प्राप्ती नहीं हो पाती है, घर में कोई भी शुबकारिय नहीं हो पाता है, हर शुबकारिय में बाधा आती है, तो हल्दी मिशृत जल से अगर आप भगवान स्रीयर विश्णू का अभिशेक करते हैं, तो सभी मांगलिक कार्य प्रारंब हो जाते हैं, और भगवान स्रीयर विश्णू का अभिशेक किया हुआ जल होता है, उससे अगर आप अपने पूरे घर में चिड़काव करते हैं, तो समझत प्रकार की नकरात्मक उर्जा आपके घर से समाप्त हो जाती है, और हर प्रकार की सुक समरिध्धी की आपके घर में प्राप्ती होती है, घर से कलहकलेश दूर होता है बिमारिया दूर होती है आर्थिक तंगी दूर हो जाती है इस उपाई को करने से एकादशी के दिन भगवान श्रीहर विष्णू को अगर आप पीले पुष्प परपित करते हैं तो इससे आपके जीवन में शुबता आती है मन वांचित फलों की प्राप्ति होती है हर प्रकार की सुक समरिधी प्राप्त हो जाती है मात्र पीले पुष्प परपित करने से तो अगर आप अवरत नहीं भी करते हैं तो भी आपको विदेविधान से भगवान श्रीहर विष्णू की पूजा करनी चाहिए और पीले योग्य संतान की प्राप्ति होती है मतलब भगवान श्रीयर विष्णु और मालक्षमी की संयुक्त पूजा से कोई भी ऐसी मनों कामना नहीं जो पुर्णना हो समस्त कामनाय पुर्ण हो जाती हैं एका दशी के दिन पंचामरित का भोग भगवान को अर्पित करना चाहिए कहा जाता है कि आज के दिन पंचामरित से भगवान का अभिशेक करने से और पंचामरित भोग में अर्पित करने से सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है क्योंकि इसमें दूत, दही, घी, श चहजड सककर इन पांचों को अम्रित कहा गया है और अम्रित भग्वान को अर्पित करने से आपका भी जीवन अम्रित तुल्य हो जाता है मन वांशित फलो की प्राप्ती होती है और हां यह पन्चामृत भोग स्वरूप भगवान को अर्पीत करने के बाद प्रसाथ सुरूप परिवार के सभी सदचे ग्रहन करते हैं, तो इस से आपके अंदर के विकार दूर होते हैं। उसमें तुलसी का पत्ता अवश्य होना चाहिए और भगवान को भोग अरपित करने के बाद वो तुलसी का पत्ता भी आपको जरूरर गरहन करना चाहिए और वैसे तो ये मंटर आप चाहें तो रुद्राक्ष की माला से भी जब सकते हैं माला नहो तो हाथों से भी, मतलब कर माला से भी जब सकते हैं, वैसे भी बिना गिने यथा संभो भी जब कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास तुलसी की माला है, तो तुलसी की माला से अगर आप भगवान श्री हर विश्णू के किसी भी मंत्र का जब करते हैं, तो उसका आ एकादेशी के दिन तुलसी में जल नहीं दिया जाता है तुलसी के पत्ते तोड़े नहीं जाते हैं लेकिन शाम के समय तुलसी में दीपदान जरूर करना चाहिए शाम को अगर तुलसी में दीपदान करते हैं अप उस दीपक में अगर आप थोड़ी सी हल्दी डालते हैं थो जो आप चाहते हैं वो वर्दान आप भगवान श्री हिर विष्णु आपको दे देते हैं तो यह बहुत स्रेश्ट उपाई है एकादशी के दिन भगवान श्री हिर विष्णु और तुलसी की संयुक्त पूजा करने से भी किसी भी प्रकार की कामना पूर्ण हो जाती है अब इससे भी भगवान श्री हिर विष्णु की असीन क्रिपा आपको प्राप्त होती है तो घर के आसपास अगर पीपल का व्रिक्ष है तो वहां जाकर जल अर्पित कीजिए दूध अर्पित कीजिए पुष्प धूप दीप इत्यादी अर्पित करके पीपल व्रिक्ष का होती है और हाँ आज के दिन आप तीन बार परिक्रमा भी कर सकते हैं और पीपल के पास बैटकर आप ओम नमो भगवते वासुदेवाइनमा इस मंत्र का जब कर सकते हैं जिन्दम पत्तियों को संतान प्राप्ति की कामना है आज के दिन लड़्डू गोपाल की विदिवत प प्राप्ति होती है और विवाह में बाधाएं आ रही हैं तो राधा और प्रिश्न की आराधना कीजिए श्री लक्ष्मी और नारायन की आराधना कीजिए और उसके बाद वहीं बैटकर ओम नमो भगवते वासुदेवाइनमा इस मंद्र का यता संभव जब कर लीजिए और धन की भी वृद्धी होती है और आपके कार्य भी सफल हो जाते हैं इसलिए आज के दिन यथा संभव भगवत गीता का पार्ट जरूर करना चाहिए अब बहुत से बगतों के प्रशन आते हैं कि कौन सा अध्याय पड़े वैसे तो देखिए कोई सा भी अध्याय आप पाते हैं तो पुस्तक की पूजा जरूर कर लीजिए भगवत गीता की पुस्तक के पूजन करने मातर से भी मन की समस्त कामनाय पूर्ण होती है क्योंकि समस्त प्रकार के पापकर्म भगवत गीता के दर्शन करने मातर से ही समाप्थ हो जाते हैं और एका देशी के दिन भग बस आपको ध्यान रखना है अगर आपकी कोई विशेश मनों कामना है तो दीपक प्रज्वलित करते समय अपने मन की कामना भगवान श्रीर विश्णु से कहिए और जैसे कि एकादेशी के दिन 24 गंडे के लिए भी आप अखंड दीपक प्रज्वलित कर सकते हैं और मान लीजिए कि आप पूरे 24 गंडे दीपक नहीं प्रज्वलित कर पाते हैं तो ऐसे में सिर्फ रात्री के लिए दीपक जरूर प्रज्वलित कीजिए मतलब रात्री में पूरे रात्री दीपक जलता रहे महां आपसे जितने समय भी हो सके भजन कीरतन कर लीजिए लिश्न सहत्र नंग कंप कर लिए कंग अपनी स Lat shout तो देखेयी विश्नु शहज्टाम का पार्ट करने से सभी प्रकार के सुखों की प्रापटि होती है यश्च shopping गाटारन श्फीर फे gest करने मात्र से ही सभी प्रकार के पापों के ब्रापति होता है उड़ है और अगर आप करज से परेशान हैं रिन से परेशान हैं तो किसी भी प्रकार के रिन से मुक्ति के लिए किसी भी प्रकार के बंधन से मुक्ति के लिए गजेंद्र मोक्ष का पाठ किया जाता है अपरा एकादशी के दिन फल का दान करने से जल का दान करने से अत्यंती स्रेश्ट फल की अगर आप परप्त favorkti होती मुझाय है मतलब जीवन में किसी भी प्रकार के फल की काम ना हो सुख में जीवन की काम ना हो घर में सुख सुविधाओं की काम ना हो भौतिक सुखों की काम तो जल और फल का दान एका देशी के दिन जरूर करना चाहिए। लोगों को अगर आप फला हार कराते हैं, मतलब कुछ ऐसे लोग जो की वरत करते हैं, ऐसे लोगों को अगर आप फला हार कराते हैं, तो इससे आपको अत्यांत ही स्रेश्ट फल की प्राप्ति होती है, पुन्य समस्थ प्रकार की बाधाई दूर होती है नौकरी में व्यापार में अगर आप बहुत अधिक परिशानी में हैं तो उनसे आपको मुक्ते मिलती है तो अपरा एकादशी से संबंधित ये है आज की वीडियो जिसमें मैंने अपरा एकादशी की पूजा विधी और आपको सभी उपाई भी शेयर किये हैं वैसे उपाई तो बहुत हैं लेकिन जितना हो सका है मैंने आपको इसमें सरल भासा में समझाने की कोशिश की है उमीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और हाँ अपरा एकादशी व्रत की कथा की वीडियो आपको कल मिल जाएगी तो मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार